हेलो फ्रेंट्स शारो मातर सोई में आप सब का स्वागत है उमीद करती हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे तो राखी का तोहार आने वाला है तो उसके लिए ही अब हम आपके लिए कुछ रेसिपीज लिखे आए है तो उसमें से ही आज देख लेते हैं क्या बना यह चनो को हमें हलका सा रोग्स कर लेना है तो इसमें प्लेंपर घुष्ट आने लगेगी भूने की तब तक हमें इसे बून लेना है अगर आपके पास बूने वए चने नहीं है तो अभी आप जितना अच्छे से बून लेएंगे आगे हमें उतने ही कम मेहतों की इसे और और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे तो रेख सकते हैं जब हमारे हलके चने बुनने के बाद प्लेट में हलके से थंड़े हो जाएं इतने कि आप इस तरीके से मिक्सी का जाल लेंगे और इसमें तो आदे-ादे करके वे दो बार में अपने इस चनों को पॉड़र बना के त्व facade करेंगे हमें एस्ट के प mining प्रवाट में होजा हैं अगर आप इसे फरी एक आऄ चाल जाएंगे जिसमें जो भी मोटे रहेंगे चने वह गो हो जाएंगे और जो फाइन पॉड़र होगा वही हमारा इसमें निकल के आएगा यह आपको स्टेप जरूर से फॉलो करना है तो इसे हम अच्छे से चान लेते हैं पोटी चने बचे हुए हैं वापस इसे हम जान में एड करेंगे और जो हमारे दूसरे बेंच के चने हैं उनको भी इसमें एड करेंगे और एक साथ वापस से पीस लेंगे और सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए इसको हम छान लेंगे यह आगे चलते हैं गैस अन कर दिया है इसमें हम लगवाग आधी कटोरी जितना देसीगी अपना एड कि पहले हमने थोड़ा कम ही गी एड किया है हमें जरूत लगेगी तो इसे साफसे बार में और एड करेंगे और जो हमने अपनी चलो का पाटर्व बना कर तया था उसे इसमें एड करेंगे तो धले मिक्स करके देखे हैं कि हमारा सफिशेंट है या हमें और गी की जरूत इतना गी देखिए अब सफिशेंट है क्योंकि हमारा जो हमने चने का पीस के पॉड़र किया है वो लगवग ऐसे अच्छे से तर हो जाना चाहिए घी में लगवग घी चया होता है जितना हम बेशन डालते हैं यो कुछ लोग तो ओतना ही घी लिया होता है हमने अब आधा ही गी अपना एट किया है अब हमें अपने इस पॉड़र को चने के कोवर्चे से भूल लेना है इसे भूलने में हमें लगवग 7-10 मिनिट का समय लग जाएग बूल लेंगे, यह देखे, देख सकते हैं, आपको खुदबा खुद दिखेगा, कि हमने चने अपने चनों का पॉर्डर एड़ किया था, तब एकदम हलका था, और अभी यह भून-भून के हमारा अच्छे से डाक कलर आ चुका है, और इसमें बहुती इंटेंस अरोमा बलाने के लिए मुंद चाहें ऋपर्ड एड करेंगे ससे, और इसमें बनाने के लिए आज इसमें गुड़ मेंगे कर रहे हैं, अपने गुड़ को करेंगे, जब तक की हमारा ही अच्छे से मैल्ट नहीं हो जाता है इसके साथ ही अपने बिदक बदाम और मींगे लिए हैं, बदाम को थोड़ा मोटा मोटा चंक्स में कट कर हुआ है और मींगे लगबर दो टेबल स्पून है इनको भी इसके साथ महीं मिक्स कर देंगे आच्छे से कोई और ड्राइप फूड या सीड आइट करना चाहें तो आप वो भी इसे आइट कर सकते हैं इसमें इसे हमें आप च करना है जब तक हम इसको हाथ से अपने सहन नहीं कर सकते हैं तो नहीं हमें इसे थंडा करना है उसके आगए का प्रोसिस करें टेम्हिंक यह बड़ी प्लेट या पराथ में निकाल लेते हैं खरदा होने के लिए वह श्कीज़न हिस्टे से इसे खंडा हो चुका है इतना है क कभी आपका एमिशन सूखा हो जाए आपको लगता है कि आपके लट्डू नहीं बन पाएंगे ड्राइव हो रहा है तो इसकेस में आप या तो अवल गी एड़ करना चाहें थोड़ा सा गी को मेड़ करके तीन चाह चम्मा जिलना एड़ कर सकते हैं या फिर आप दूद्ध भ आप देख सकते हैं हमने इनको अपने बना के लट्डू को तयार कर लिया है आपके अगर सॉफ्ट हो तो आप थोड़े रहने प्रिश में रख सकते हैं या ऐसे भी सॉफ्ट खाएंगे तो बहुत खाने में टेस्ची लगेंगे तो इस करीक से आप यह तोहार पे बना के त देख सकते हैं हमारे दूद में बॉल आना स्टार्ट हो चुका है इसे हम हलका सा थेक होने देते हैं पहले अपनी फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे जिससे हमारा दूद बाहर ना आए दूद को पार्च मिनट हो चुके हैं ऐसे ही बॉल होते हुए इसमें हमने यह 80 ग्राम श करेंगे जब इस तरीके से दूद को कड़ते हुए हमारा 10 मिनट और हो जाएगा तो हलका सथिक हमारा दूद और हो जाएगा तो हम क्या करेंगे इसमें हम नहीं आधा चम्मच कॉन फ्लार लिया हुआ है हाफ टी स्पून वह इसमें एड कर देंगे बस आधा चम्मच कॉन इसमें आड करना है जाद़ना फ़र हमारा बार में ऊ Beruf एच्जाक करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिसके कोई भी हमारे लंच नहीं तो हमारे दूद में मिक्स हो जाना क्या चाहिए यह अच्छे से डूद हो लिए 5 शशुच हो घंडरा होता है वह अपको ऑग हमें से कोक करेंगे ऐसे ही यह देखें दूर हमारा गाड़ा हो के अल्मोस्ट हाफ से भी कम रह चुका है अभी हमें से और थिक करना है हमें इसे अब तेश फ्लेम पे थोड़े चलाते हुए कोक कर लेंगे इतना कोक रिड्यूस होने में हमें लगब 15 मिनिट का समय लगा है क् अब तो हमें इसमें कृमपला एड किया थोड़ा सा उससे क्या होगा हमारा यह दूप थोड़ा जल्दी ही रेड्यूस हो रहा है अदर वाइस हमें थोड़ा और समय लगता अगर हम कृन फ्लार आड नहीं करते तो तो इसे हम टेश फ्लेम पे चलाते हुए कोक कर लेते हैं यह देखें, देख सकते हैं, हमारा दूर्थ थिक होते होते हैं, इस स्टेश में फॉच चुका है, यह हमारा अल्मूस्ट खोया या मावा आप जो भी है, वो निकल के आगया है, लेकिन क्योंकि हमने इसमें कौन फ्लार एड किया था, छोटा, छोटी आदी चम्मच, तो इसल दाने का बनेगा, अब हम क्या करेंगे, तो टेवल स्पून जितना कस्टड पॉड़र लिया है, जो की वेनिला फिल लिवर का है हमारा, वो हम इसमें एड करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जिससे की हमारे इसमें जो भी दाने या गुट्लिया है, वो सारी कि सारी खतम हो जाएं, इसी स्टेश पर आप भी आइड कीजिएगा, जिससे हलका सा लिक्रिडी जो हमारा खोया होगा, तो दाने जो होंगे मारे कस्टड पॉड़र के, वो अराम से इसमें मिक्स हो पाएंगे, इसमें हम एक छोड़ी चम जितना केवरा जल दाल देंगे, थो और एक से दो मिनिट लगेगा इसे हमारा उस स्टेश तक पहुंचने में, हम एक बड़ी चमच कितना देसी घी एड करेंगे, जिससे कि इसमें एक अच्छी जी शाइन आ जाएगी, और सेट होने में हमारे लिए यह हेल्फुल होगा, गी एड करने के बाद ही इसने पैन अ जुचिंज साफ और बसे हमारा जूआल दो क्แลu शिएम या कोई थाल ले सकते हैं… इसमें हलका सा गी लगा लिते हैं जिससे इसमें हमें निकालने में आराम से बहार आ जाएगी कि हम्ने यह बना कर से अपने मिक्शं त्यार किया है इसको इसमें पीओर कर देंगे इस तरीके से इसको हम बिख श्यप दे लेते हैं इस से हमारी हलकी से इसको हैट मिल जाएगी जै에 Admario if it Li ढख रएगी अभा इसको पर थोड़से DRRIFT गाणिश कर देते हैं यह हमने बदाम की कतरन ली हुई है, इसको हम इसको पर इस तरीके से लगा देते हैं, हलका हलका हातों से प्रेस कर दीजेगा, जिससे यह भी हमारे इसमें ही अच्छे से से हो जाए, और अब हम इसे अपने 2-3 घंटे के लिए कम से कम रखेंगे, जिससे हमारी अच्छे से से स करना, तो आप भी कर सकते हैं, उससे भी काफी अच्छे से हमारी इसे से हो जाएगी, तो इसके बाद हम इसे कट करेंगे, देख सकते हैं, हमारी बर्फी को हमें रखे हुए 3-4 घंटे का समय हो चुका है, इसे आइए बरी देख लेते हैं, इस तरीके से आप टच करके आपको फील होगा, आपके हाथों में स्टिक ही नहीं होगी, थोड़ी सी हाड हो गई होगी, तो यानि कि हमारी अच्छा से से हो गई है, इसके आईए पीसे कट कर लेते हैं, इसने अराम से आपके पीसे बाहर आते जाएंगे, इस तरीके से अगर शेप थोड़ी सी कट करन हां पने के एकदम त्यार है, आपकी काफी सोफ़र्फी बनके इस तरीके से आप देकिगे एकदम मुलायम हमारी यह पुर्फी अच्छे से अदे बनके तयार है, खोड़ा-सा टुकणा आपThis ब्रफी कहां में उससे तरीके से यह अच्छी बर्फी आपके फ giaर ही तार होग जाएंगे, एक पप ही दूद्र लिया हुआ है, दो कप हमने मिल्क पॉडर लिया है और एक कप हमने ये मिल्क लिया हुआ है, इसको हम पहले इसी में ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अभी हम अपनी अपनी गैस की फ्लेम को अन नहीं किया है, बिना गैस की फ्लेम जलाए हु से अधार करना विए इससे इसा सबस्कार करते हैं इसे इस तरह कें से मघंस कर तक तक हम ढमारे जल्थी होना करेंगे साथ में हमने गोले का बुरादा भी इसमें एट किया हुआ है तो ध्यान लगिएगा है कि आपके पैन में नीचे लगे नहां जाएगा तो टेवरिस्पून जितना हमने यह रोज से रफ इसमें एट किया है और इसे मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा इसमें हम पिंक फूट कलर भी अपना एट करेंगे इसे अब चलाते हुए जब तक कि हमारी बाइंडिंग वाली स्टेश भी नहीं आ जाता है पहुच जाता है हमें इसे कोक करना है हमारे मिश्रण ने अपना पैन छोड़ना स्टार्ट कर दिया है यह देगे लेकिन इसमें अभी हम इसमें लगबर एक चम्मत जितना थोड़ा सा घी एट करते हैं जिससे में हमारी अलकी सी शाइन आ जाएगी और इससे थोड़ा सा तेस्पी और इन्हेंस हो जाएगा यह हमारे मिश्रण औरमोस्ट बंके तयार है हम अपनी कैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक लेट में निकाल लेते हैं यह देखे तरीके से हमारा जो मिश्रण है यह अच्छे से ठंडा हो चुका है इसे स्पून से और एक बारी मिला लेते हैं और फिर इसके हम इस इसी तरीके से पहले सारे coconut की लट्डू अपने milk powder coconut की लट्डू बना लेते हैं इस तरीके से हमने इनको रफ़ी बान के रख लिया है अब हम क्या करेंगे अब हम एक लट्डू को हाथ में लेते जाएंगे अगर यह आपके हाथ में स्टिकी हो आप हाथों को वेट कर सकते हैं यह फिर थोड़ा सा देसी घी भी हाथ में लटा सकते हैं और इस तरीके से इसमें रोल करते हुए तर आम इसे अपनी प्लेट में रखते जाएंगे अब है अब यह काफी सॉफ्ट है उसलिए इसकी शेफ नहीं ले पा रहे हैं आप इने जब फोर दे रखेंगे सेट होने के दिये सो इसकी शेफ में वापस से आजाएंगे अपनी यह बहुत ही टेस्टी रखेंगे इस तरीके से आपको खाने में इसलिए आप लोग करते है सिफ कोकोनट का बनाते हैं बुरादे का या फिर सिफ मिल्क पॉड़ का लेकिन आप इस तरीके से इन दोनों को मिक्स करके एक बार बना के ट्राइ कीजिएगा किसी फ्लेवर के साथ तो बहुत ही अच्छे आपको खाने में लगेंगे जो मैंने आज यह रोस फ्लेवर का ब अगर पास से देखेंगे या आप इसे घर पे खुद इस तरीके से बनाएंगे तो आपको खुदवा खुद ही फता चलेगा कि इतने अच्छे खाने में टेस्टी हैं और कितना अच्छा दिखने में भी लग रहे हैं इस तरीके से आप लोग इसे बना है घर पर ट्राइक कीजिएगा बिना किसी कुकिंग के आप फटाफट सी की रैसिपी बना कर सकते हैं और बहुत ही टेस्टी लगेगी कोई इसको बिलीव नहीं करेगा कि आपने इसे ब्रेट से घर पर ही बना कर तयार कर रहा हुआ है मिल एक और नहीं रेसिपी के साथ तब तक के लिए चेक के और गुडबाय थेंक्यू